यदि आपका भी खाता भारतीय स्टेट बैंक में है और आपने अपने SBI account से किसी भी तरह का लोन लिया है और आप चाहते हैं कि आप अपने लोन का स्टेटमेंट अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लें कि आपके लोन का कितना ईएमआई अभी तक जमा हो चुका है और कितना बैलेंस है, यानी लोन का पूरा स्टेटमेंट अपने मोबाइल में डाउनलोड करना चाहते हैं, तो आज की इस video को पूरा और ध्यान से देखिए। तो चलिए video को शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम अपने मोबाइल में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे और ब्राउज़र के सर्च बार में SBI लिखकर सर्च कर देंगे। तो यहाँ पहले नंबर पर लिखा आ गया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करेंगे। यहाँ लिखा है कंटिन्यू टू लॉगिन, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हमें अपने इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र नेम और पासवर्ड डाल देना है। यूज़र नेम, पासवर्ड तथा कैप्चा डालकर लॉगिन पे क्लिक करेंगे। तो हमारे बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी गया है, उस ओटीपी को यहाँ पे डाल देना है। ओटीपी डालकर सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो देखिए मैं यहाँ पर अपने इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन हो चुका हूँ। यहाँ पर अकाउंट होल्डर का नाम तथा email id शो हो रहा है। यहाँ नीचे में हमारे जितने भी अकाउंट हैं वो सभी अकाउंट शो हो गए हैं। जैसे कि पहला है सेविंग अकाउंट और दूसरा है लोन अकाउंट। ये है ब्रांच का नाम, आउटस्टैंडिंग अमाउंट यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। दस ट्रांजैक्शन यहाँ से चेक कर सकते हैं। लेकिन हमें यहाँ पे केवल ट्रांजैक्शन नहीं देखना है, अपने लोन अकाउंट का पूरा स्टेटमेंट डाउनलोड करना है। तो इसके लिए यहाँ सबसे ऊपर थ्री लाइन बना है, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पहले नंबर पर दिया है माई अकाउंट्स एंड प्रोफाइल, इसमें क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर कुछ ऑप्शन खुल गए हैं, जिनमें से यहाँ दूसरे नंबर पर दिया है अकाउंट स्टेटमेंट, इसमें क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आपके सभी अकाउंट शो हो जाएंगे, जैसे कि लोन अकाउंट, सेविंग अकाउंट। तो आपको जिस भी अकाउंट का स्टेटमेंट अपने मोबाइल में डाउनलोड करना है उस अकाउंट को सिलेक्ट कर लेना है। मुझे अपने लोन अकाउंट का स्टेटमेंट डाउनलोड करना है, तो इसलिए मैं लोन अकाउंट को यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही हम अपने अकाउंट को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर सिलेक्टेड अकाउंट नंबर आ जाएगा कि हमने कौन सा अकाउंट सेलेक्ट किया है। यहाँ नीचे में दिया है कि आप अपने अकाउंट का स्टेटमेंट किस तरह से डाउनलोड करना चाहते हैं, by date, by month, last six month का या फाइनेंशियल ईयर। जिस भी तरीके से आप अपने अकाउंट का स्टेटमेंट डाउनलोड करना चाहते हैं उसे आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। लेकिन मैं यहाँ पर बाय डेट से अपने लोन अकाउंट का स्टेटमेंट डाउनलोड करूँगा। तो स्टार्ट डेट में जिस भी डेट से हमें अपने लोन अकाउंट का स्टेटमेंट चाहिए उसे हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं।
देखिए, मैंने एक जनवरी 2021 कर दिया है और एंड डेट में आज का ही डेट कर देते हैं। उसके बाद आप अपने लोन अकाउंट का स्टेटमेंट किस फॉर्मेट में चाहते हैं, केवल आप देखना चाहते हैं तो व्यू पे रहने दीजिए। एम एस एक्सेल फॉर्मेट में डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसे सेलेक्ट कीजिए। पी डी एफ फॉर्मेट में चाहते हैं तो इसे सेलेक्ट कीजिए। यदि आप डिजी लॉकर में अपने अकाउंट का स्टेटमेंट अपलोड करना चाहते हैं तो आपको इस पर सेलेक्ट करना है। चलिए मैं डाउनलोड इन पीडीएफ फॉर्मेट को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब इसके बाद गो पे क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ दे रहा है date range can not be exceed twelve month, यानी बारह महीने से ज़्यादा का हम अकाउंट स्टेटमेंट डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे हम ओके करते हैं। स्टार्ट डेट में हम करते हैं एक अप्रैल 2021 और एंड डेट में आज का ही डेट कर देते हैं। उसके बाद गो पे क्लिक करते हैं। यहाँ लिखा है डाउनलोड, इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए हमारे लोन अकाउंट का स्टेटमेंट टोटल बारह महीनों का हमारे मोबाइल में पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पर हमारे लोन अकाउंट का पूरा डिटेल दिया हुआ है, जैसे कि अकाउंट होल्डर का नाम, address, branch, loan account number, loan का टाइप, ये सब कुछ यहाँ दिया है। और अकाउंट स्टेटमेंट किस डेट से लेकर किस डेट के बीच में है वो डेट यहाँ पे दिया है और यहाँ नीचे में पूरा स्टेटमेंट दिया हुआ है। तो दोस्तों इसी तरीके से आप लोग भी यदि आपने भारतीय स्टेट बैंक से किसी भी तरह का लोन लिया है तो अपने लोन का स्टेटमेंट अपने मोबाइल में पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर ये video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और ज्ञान वाली video में। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।